Everyone, this is Ankit, welcome back to our channel. बहुत इंपॉर्टेंट सेट है आप सभी के लिए। अगर इस सेट में आप 20 प्लस सही करते हो तो तैयारी आपकी जो साइंस सेक्शन की अच्छी चल रही है। एस एस आर एम आर के लिए साइंस का ये सेट नंबर 16 है। जितने लोग भी चैनल पर न्यू हैं सभी सेट का प्लेलिस्ट बना दिया है, देख लो। 25 क्वेश्चन है total, language Hindi plus English है और सही करने का जो टारगेट है वो 20 प्लस का है। पॉइंट टू फाइव की निगेटिव मार्किंग रहेगी। ये 25 क्वेश्चन का दोबारा टेस्ट होगा हमारे टेलीग्राम चैनल पे, तो टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन पे दिया हुआ है, उस पर क्लिक करिए या फिर टेलीग्राम पे सर्च करिए at the rate Ankit six thirty eight. जो भी हम वीडियोस करते हैं उनका जो टेस्ट है क्विज़ के रूप में डेली रात 9 बजे करते हैं, तो टेलीग्राम सभी लोग ज्वाइन कर लो। देखिए आपकी Navy MR की जीके साइंस मैथ की कंप्लीट महा पीडीएफ तैयार हो रही है और एसएसआर के लिए भी जीके का चैप्टर वाइज पीडीएफ 1 जनवरी को लॉन्च होगा, तो थोड़ा उसमें टाइम देना पड़ रहा है, इसलिए जो वीडियोज़ है अभी कम आ रही है। बाकी 1 तारीख से जो वीडियोज़ हैं रेगुलर आएंगे और जो कंटेंट है वो डबल कर देंगे। 25 क्वेश्चन आपको एक, एक सब्जेक्ट से मिलते थे, 50 मिलेंगे। तो आज के इस टेस्ट में Navy MR के सभी कैंडिडेट को 20 प्लस सही करना है और जो एसएसआर के कैंडिडेट हैं कोशिश करना कि आपके कम से कम 24 क्वेश्चन सही हों। श्यानता का मात्रक पूछा गया पहले क्वेश्चन पे, the unit of viscosity is poise, pascal, kelvin या फिर इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर अगर आपको पता है तो टिक करिए, गलत मत टिक करना क्योंकि पॉइंट टू फाइव की निगेटिव मार्किंग है। श्यानता का जो मात्रक होता है वो पॉइज होता है। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन समय की इकाई नहीं है? Which of the following is not the unit of time? Leap वर्ष, चंद्रमा, प्रकाश वर्ष, इनमें से कोई नहीं। तो एक नंबर आपको ये फ्री का मिल गया क्योंकि ये क्वेश्चन आपने पहले पढ़ा हुआ है। तो समय की जो इकाई इनमें से नहीं है वो है प्रकाश वर्ष। अच्छा बताइए प्रकाश वर्ष किसकी इकाई है? प्रकाश वर्ष आपकी दूरी की इकाई है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन है प्रकाश का वह गुण जिससे एक व्यक्ति आईने में अपना प्रतिबिंब देख सकता है उसे क्या कहते हैं? What is the quality of light through which a person can see reflection in the mirror? उसको डिफ्लेक्शन कहते हैं, रिफ्लेक्शन कहते हैं, रिजेक्शन कहते हैं या फिर रिफ्लेक्शन कहते हैं। तो 378 नंबर क्वेश्चन है, प्रकाश का वह गुण जिसे एक व्यक्ति आईने में अपना प्रतिबिंब देख सकता है उसको परावर्तन कहते हैं, इंग्लिश में रिफ्लेक्शन। ऑप्शन नंबर जो बी है इस क्वेश्चन का वो राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन सा रंग ऊष्मा का सबसे अच्छा अवशोषक है? Which of the following colours is the best absorber of heat? काला, भूरा, नीला, पीला। तो देखिए इनमें से कौन सा ऐसा रंग है जो ऊष्मा का सबसे अच्छा अवशोषक है? Right answer option number A जिसने सेलेक्ट किया उनका जो जवाब सही है। काला रंग जो है ये आपका ऊष्मा का सबसे अच्छा अवशोषक है। अगला क्वेश्चन देखिए, वायु में मौजूद जो नमी है ये किस यंत्र से मापी जाती है? With which device is the moisture in the air measured?
बैरोमीटर, थर्मामीटर, हाइड्रो हाइग्रोमीटर या फिर लैक्टोमीटर। 380 नंबर क्वेश्चन का आंसर करिए, वायु में नमी किससे मापते हैं? तो वायु में जो नमी होती है इसको हम हाइग्रोमीटर से मापते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। देखिए इसके जो ऑप्शन दिए हैं चारों इंपॉर्टेंट है, चारों एग्जाम में आए हुए हैं और Navy MR के लिए तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे बैरोमीटर से क्या मापते हैं, तो वायुमंडलीय जो दाब होता है उसको मापा जाता है बैरोमीटर से। थर्मोमीटर से हम ताप मापते हैं, पता है आपको, और हाइग्रोमीटर से हम नमी मापते हैं, इसी क्वेश्चन में देखा आपने। और जो लैक्टोमीटर होता है इसे दूध का फैट या फिर उसे घनत्व कहें तो मिल्क का जो घनत्व है, दूध का जो घनत्व है वो मापा जाता है लैक्टोमीटर से। तो ये चारों ऑप्शन जो है बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। बाकी जो नमी है आपको मैंने बता दिया, ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। देखिए एसएसआर में जो फिजिक्स आती है वो ट्वेल्थ लेवल की आती है और एसएसआर के साइंस सेक्शन में तीस परसेंट ही आपका केमिस्ट्री बायोलॉजी होता है, सत्तर परसेंट आपका फिजिक्स होता है। ये ट्वेल्थ लेवल की फिजिक्स आती है तीन चैप्टर से और हार्ड फिजिक्स आती है। तो ये सारे चैप्टर्स हमने इस पीडीएफ में करवाए हुए, टोटल एक सौ उन्यासी पेज की पीडीएफ है। ये पीडीएफ तैयार कर लो, इसमें जो कंटेंट है हर चैप्टर से बेस्ट कॉन्सेप्ट लिखे हैं वन लाइन्स। इसके बाद प्रीवियस ईयर में जो पूछे गए हैं वो वन लाइन्स में लिखे हैं। इसके बाद स्टार्ट होते हैं इसमें 500 हर चैप्टर से बेस्ट एमसीक्यूज और लास्ट में आपके 10 बेस्ट मॉक टेस्ट भी इसी पीडीएफ में आपको मिलेंगे। तो इस पीडीएफ का जो प्राइस है, जिस हिसाब से इसका कंटेंट है वो प्राइस सिर्फ 99 है, जो कि बहुत कम है। तो लिंक इसका डिस्क्रिप्शन पे दिया हुआ है। एसएसआर के और एयरफोर्स के जितने भी कैंडिडेट्स हैं इस पीडीएफ को डाउनलोड करो, तैयार करो। गारंटी के साथ बोलता हूँ कि आपका जो पेपर है एसएसआर का साइंस का सत्तर परसेंट इसी से आएगा। Navy MR के कैंडिडेट्स इस पीडीएफ को डाउनलोड नहीं करेंगे। देखिए निम्न में से कौन एक अचुंबकीय धातु है? Which of the following is a non magnetic metal? Nickel, लोहा, टिन, कोबाल्ट। इनमें से एक नॉन मैग्नेटिक जो मेटल है, लगभग गैस भी किया होगा अगर आपने पहले नहीं पढ़ा है तो आपका जो गैस है वो सही निकला होगा, टिन है। देखिए अगला क्वेश्चन है, बादल वातावरण में इसलिए तैरते हैं क्योंकि उनमें होता है। Cloud float in the atmosphere because they have, उनमें कम घनत्व होता है, कम दाब होता है, कम ताप होता है या फिर उपयुक्त में से कोई नहीं। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर क्या हो, क्या होगा तीन सौ बयासी का? देखिए ऑप्शन नंबर ए होगा, बादल वाता-, वातावरण में इसलिए तैरते हैं क्योंकि जो उनका घनत्व होता है, डेंसिटी होता है, वो कम होता है। समान, समान आयतन के जो बादल, बादल हैं उनका जो घनत्व है समान आयतन की हवा का जो घनत्व है उससे कम होता है, इसलिए बादल आपके वातावरण में तैरते हैं। ए नंबर राइट आंसर होगा। देखिए क्वेश्चन है, लोहे को जंग लगने की प्रक्रिया ये क्या कहलाती है? The process of rusting iron is called. अवशोषण, द्रव्यमान, अवकरण या फिर ऑक्सीकरण, क्या कहते हैं बताइए लोहे को जंग लगने की जो प्रक्रिया है। देखिए इसको कहा जाता है ऑक्सीडेशन, इंग्लिश में और हिंदी में ऑक्सीकरण कहते हैं, लोहे में लंग जंग लगने की जो प्रक्रिया है उसको। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, किस निम्न जोड़ों में से किनकी एक समान विमाएँ नहीं है? Which pair does not have same dimensions. हमारी सीरीज में अभी तक तीन सौ चौरासी क्वेश्चन हो चुके हैं और तीन सौ चौरासी में से सबसे बेस्ट जो क्वेश्चन वो आपकी स्क्रीन के सामने है।
Navy SSR और एमआर के लिए बेस्ट क्वेश्चन है ये। निम्न जोड़ों में से आपको बताना है कि किनकी एक समान विमाएँ नहीं है। प्लांक नियतांक, प्लांक का स्थिरांक और कोणीय संवेग, जड़त्व आघूर्ण और बलाघूर्ण, और इसके बाद कार्य तथा बलाघूर्ण और आवेग तथा संवेग। इनमें से किसकी विमाएँ जो है समान नहीं है, पता है तो बताइए, नहीं पता है तो देख लीजिए ऑप्शन नंबर बी, जड़त्व आघूर्ण तथा बल आघूर्ण की जो विमाएँ हैं वो समान नहीं होती हैं। अच्छा समझिए, जड़ जो जड़त्व आघूर्ण है इसकी विमा क्या होती है। जड़त्व आघूर्ण का जो मात्रक होता है वो होता है किलोग्राम मीटर स्क्वायर। तो kilogram M metre square L square और टी के पावर जीरो, मतलब किलोग्राम मीटर स्क्वायर मतलब एम एल स्क्वायर, ये होती है आपकी जड़त्व आघूर्ण की विमा। अच्छा बल आघूर्ण का मात्रक क्या होता है? जल बल बल आघूर्ण का मात्रक होता है न्यूटन मीटर। न्यूटन का जो मात्रक होता है एम एल टी की पावर माइनस टू होता है बल का मात्रक, और न्यूटन की जो विमा है, बल की जो विमा है वो M L square M L T की पावर माइनस टू होता है। अच्छा बल आघूर्ण का मात्रक मैंने बताया न्यूटन मीटर, तो एक मीटर इसमें और ऐड हो जाएगा तो एम एल स्क्वायर टी के पावर माइनस टू, ये होती है आपकी बल आघूर्ण की विमा। ये दोनों देख रहे हो कि बराबर नहीं है, समान नहीं है, तो इसलिए इस क्वेश्चन का right answer option number C होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, आवृत्ति का मात्रक the unit of frequency is metre, newton metre, second या फिर हर्ट्ज। तो तीन सौ पचासी नंबर क्वेश्चन का आंसर बताइए। Right answer option number D होगा। आवृत्ति का जो फ्रिक्वेंसी का जो मात्रक होता है, यूनिट होता है, वो हर्ट्ज होता है, हर्ट्ज में मापी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, प्रकाश संश्लेषण में अधिकतम होता है, किस रंग में अधिकतम होता है पूछा गया। Photosynthesis has maximum in which colour, लाल प्रकाश, श्वेत, नीला या फिर बैगनी। तो राइट आंसर इसका क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए, लाल प्रकाश में जो फोटोसिंथेसिस है वो सबसे अधिक होता है, A number right answer. Next question देखिए, पाचन के पश्चात प्रोटीन किसमें परिवर्तित होता है? What does protein convert after digestion, amino acid, वसा, सुक्रोज या फिर ग्लूकोज। तो तीन सौ सत्तासी नंबर क्वेश्चन का आंसर टिक करिए। Right answer option number A होगा। पाचन के बाद जो प्रोटीन होता है ये अमीनो एसिड में परिवर्तित हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यदि तीन प्रतिरोध क्रमशः चार ओम तथा पाँच ओम तथा बीस ओम को समांतर क्रम में जोड़ा जाए तो कुल प्रतिरोध क्या होगा? If three resistors four ohm, five ohm, twenty ohm are added in parallel, what will be the total resistance? Answer बताइए अगर आपको पता है तो। तीन प्रतिरोध हैं, उनको अगर श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता तो श्रेणी क्रम में डायरेक्ट जोड़ देते बीस, पाँच और चार, तो उनतीस हो जाता। लेकिन यहाँ पे अगर समांतर क्रम में जोड़ने के लिए कहा तो समांतर क्रम में जोड़ने का जो फॉर्मूला होता है वो होता है वन अपान आर बराबर one upon four plus one upon five plus one upon twenty. तो वन अपान आर इक्वल, इसका एलसीएम लेंगे ट्वेंटी होगा, चार से डिवाइड करेंगे पाँच बार जाएगा, ऊपर गुणा करो पाँच, ये चार और ये बीस एकम बीस, ये कितना हो गया पाँच चार नौ एक दस बटे बीस, इसको कट करो तो एक बटे दो, तो वन अपान आर बराबर एक बटे दो, तो आर बराबर यहाँ पे दो ओम आपका प्रतिरोध निकल के आएगा। तो ऑप्शन नंबर जो ए है इस क्वेश्चन का वो राइट आंसर होगा। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसे ही पूछे जाते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, ध्वनि की तीव्रता का मात्रक क्या होता है? What is the unit of intensity of sound? Decibel, neuron, candela, lumen. बताइए तीन सौ नवासी नंबर। तो ये पहले भी मैंने आपको बताया था कि ध्वनि, ध्वनि तीव्रता या फिर शोरगुल, ऐसा कोई भी क्वेश्चन आता है कि इसको किस में मापा जाता है तो वो डेसिबल में मापा जाता है। किसी रोग के प्रति हमारे शरीर की जो प्रतिरोधकता है उसको क्या कहते हैं? Resistance of our body to some disease they से इसको अवरक्ता कहते हैं, अरक्ता कहते हैं, एनीमिया, अतिश्वेत कोशिका कहते हैं, बहुलोहितानुरक्तता कहते हैं, या फिर प्रतिरक्षा इम्यूनिटी कहते हैं। तो किसी भी रोग के प्रति हमारे शरीर में शरीर की जो प्रतिरोधकता है उसको इम्यूनिटी कहते हैं, प्रतिरक्षा हिंदी में। तो ऑप्शन नंबर जो डी है इस क्वेश्चन का वो राइट आंसर होगा। लास्ट के दस क्वेश्चन और बचे हैं, उम्मीद करता हूँ कि आपने अच्छा स्कोर किया होगा। एक द्रव बूंद गोली आकार धारण कर लेती है, a liquid drop assumes a spherical shape. ये किसके कारण होता है? पृष्ठ पृष्ठ तनाव के कारण, श्यानता के कारण, ऊर्ध्वमुखी प्रणोद के कारण, या फिर गुरुत्वाकर्षण के कारण। तो एक द्रव बूंद गोली जो गोली आकार जो है वो धारण कर लेती है, ये पृष्ठ तनाव के कारण होता है, सरफेस टेंशन के कारण। तो ऑप्शन नंबर जो ए है इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। देखिए अगला क्वेश्चन देखिए, किसकी मदद से सौर ऊर्जा और विद्युत ऊर्जा में बदल जाती है? With the help of solar energy is converted into electrical energy. अच्छा क्वेश्चन है। सोलर सेल, सोलर भट्टी, सोलर कुकर, सोलर हीटर। सुनने में तो आपको सभी सही लग रहे होंगे, लेकिन सौर ऊर्जा को अगर विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करना है तो हम सोलर सेल का इस्तेमाल करते हैं। ऑप्शन नंबर जो ए है इस क्वेश्चन का वो राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जस्ता और गंधक का यौगिक मुख्यतः के रूप में प्रयोग होता है, किसके रूप में प्रयोग होता है? Compound predominance of zinc and sulphur is in use. तो ये आपका शाकनाशी, रोंटेडिसाइड, गंधनाशक या फिर कवकनाशी किसके रूप में प्रयोग होता है? राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ही होगा। जस्ता और गंधक का जो यौगिक है मुख्यतः रोडेंटिसाइड के रूप में प्रयोग होता है। अच्छा, रोडेंटिसाइड क्या है? आपने सुना होगा रोडेंट को मारने वाला जो पॉइजन होता है, जो केमिकल होता है, उसको रोडेंटिसाइड कहते हैं। इसका दूसरा नाम रैट पॉइजन भी है, मतलब चूहों को जिस दवा से मारा जाता है, जो केमिकल से केमिकल यूज़ किया जाता है चूहों को मारने के लिए, उसको रोडेंटिसाइड कहते हैं, है ना। तो बी नंबर इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा और इसको रैट पॉइजन के नाम से भी जानते हैं। तो आपसे पूछा जाए कि रैट पॉइजन इनमें से क्या है, ऑप्शन में वहाँ पे आपको रोडेंटिसाइड भी दिखेगा। इस तरीके का क्वेश्चन भी आता है। तीन सौ चौरानवे नंबर क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ सबसे कठोर है? Which of the following substances is the most rigid? Aluminium, graphite, हीरा या फिर पीतल। तो ये क्वेश्चन बहुत पहले करवाया था और गलत हो गया था गलती से। सबसे जो कठोर पदार्थ है वो डायमंड है। तो इसको दो बार कर चुके हैं ये क्वेश्चन, एक बार और किया था, हीरा बताया था आपको, और इसमें भी हीरा बता रहा हूँ, तो याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, कागज़ का जो जलना है, the burning of a paper is, ये आपकी जैविक परिवर्तन या भौतिक परिवर्तन, रासायनिक या फिर दोनों? बताइए तीन सौ पंचानवे नंबर का आंसर। तो कागज़ का जो जलना है ये जैविक बायोलॉजिकल चेंज नहीं है, फिजिकल चेंज भी नहीं है, तो ये आपका एक प्रकार का केमिकल चेंज है जिसे हिंदी में रासायनिक परिवर्तन कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहाड़ की चोटियों पर आलू को पकाने में अधिक समय लगता है क्योंकि it takes longer time to cook potatoes on the mountain tops because पहाड़ की चोटी पर सब ताप समुद्र तल के ताप से कम होता है, या फिर पहाड़ की चोटी पर ताप उच्चतर होता है, वायुमंडलीय दाब उच्च हो जाता है, फिर वायुमंडलीय दाब कम हो जाता है। तो देखिए पहाड़ की चोटी पर आप आलू पकाओ या कुछ भी पकाओ, अधिक समय इसलिए लगता है क्योंकि वहाँ पे जो उसका वायुमंडलीय दाब है वो कम हो जाता है। तो ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। जितना ऊपर आप जाओगे जो वायुमंडलीय दाब है वो कम होता जाएगा, तो अब इससे बात है कुछ भी पकाओगे वहाँ पे जो ताप है वो ज़्यादा लगेगा, समय जो है ज़्यादा लगेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, प्रकाश तरंग किस प्रकार की तरंग है? What type of wave is a light wave? अनुप्रस्थ, अनुदैर्ध्य, उपयुक्त दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो प्रकाश तरंग जो है ये आपकी एक प्रकार की अनुप्रस्थ तरंग है, ट्रांसवर्स वेव है। तो ऑप्शन नंबर जो ए है इस क्वेश्चन का वो राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, श्वेत प्रकाश को नली में कैसा कैसे पैदा करते हैं? How to produce white light in a tube? By heating copper wire, by heating the filament, by heating exciting the atoms, oscillating the molecules. तो श्वेत प्रकाश को नली में हम पैदा करते हैं तांबे के तार को गर्म करके। तो ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नहीं, तांबे के तार को गर्म करके नहीं, राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी होगा, तंतु को गर्म करके हम करते हैं। एक सेकंड, तो श्वेत प्रकाश को नली में पैदा करते हैं हम तंतु को गर्म करके, बाय हीटिंग द फिलामेंट. तो ऑप्शन नंबर जो बी है इस क्वेश्चन का वो राइट आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हेलीकॉप्टर का आविष्कार किसने किया? Who invented the helicopter? Cockerell ने, इगोर सिरोस्की ने, ओटिस ने, थ्रो विटले ने। तीन सौ नौ निन्यानवे नंबर क्वेश्चन, हेलीकॉप्टर का जो आविष्कार है इगोर सिकोर्स्की ने किया था। तो ऑप्शन नंबर बी अगर आप में से किसी ने भी सिलेक्ट किया तो आपका जवाब सही है। लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, बैरोमीटर का आविष्कार ये किसने किया था?
Who invented the barometer? Evangelista Torricelli, Charles Xavier Thomas, Edward Teller, Gustav Tausig. तो बैरोमीटर का आविष्कार बताइए किसने किया था? बैरोमीटर का आविष्कार किया था एवांगलिस्टा टोरिशोली ने। तो ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। अच्छा, बैरोमीटर का काम क्या होता है, आगे वीडियो मैंने बताया था, अगर याद है तो कमेंट बॉक्स में लिखना कि बैरोमीटर का यूज़ हम क्यों करते हैं। ये थे आज के इस वीडियो के 25 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इस सेट के 25, और अभी तक इस सेट इस सीरीज़ में 400 क्वेश्चन कर चुके हैं। तो पॉइंट टू फाइव की माइनस मार्किंग के साथ बताइए कि आपके 25 में से कितने सही हुए। एम आर के लिए टारगेट था 20 प्लस का और एस एस आर के लिए टारगेट था लगभग 24 और 25 का। तो कमेंट बॉक्स में लिखिए। बाकी एस एस आर के जितने भी कैंडिडेट हैं महा पी डी एफ डाउनलोड कर लेना फिजिक्स की, और एम आर की जो पी डी एफ हो 1 जनवरी को आ जाएगी। 1 जनवरी से पहले बाद में ये वीडियो देख रहे हो तो डिस्क्रिप्शन में चेक करना, आपको एम आर की महा पी डी एफ का भी लिंक मिल जाएगा। बाकी टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना, वहाँ पे आप इन सभी क्वेश्चन का क्विज लगाओ। मिलते हैं इस वीडियो में, बाय।